एक सॉलिड सिलेंडर है जिसका रेडियस बेस का चौदह है, हाइट पंद्रह है, चार identical cylindrical cut from each base, okay ऊपर से भी नीचे से भी, और हाइट दिया है स्मॉल सिलेंडर की पाँच दी हुई है। इस तरह का सिनेरियो है, बताना है सरफेस एरिया क्या होगा। बहुत बढ़िया सवाल है, पर थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करोगे तो आराम से होगी। देखो ध्यान से, मैं इसका थ्री डी प्रोजेक्शन आपको दिखाता हूँ। देखिए सिलेंडर काटने का मतलब जानते क्या है कि जैसे जब सिलेंडर कटेगा ना तो देखिए ऐसे कटेगा, यहाँ पर टू डी व्यू दिया हुआ है इसलिए इतना मज़ा नहीं आ रहा है देखने में, ऐसे कटेगा सर। चार सिलेंडर हैं, बगल बगल में लगा के काटो, ठीक है, जैसा ऊपर वैसा ही नीचे। अब जरा ध्यान से देखना, जब आप इसको काटोगे ना, जरा विजुलाइज करते हैं इसको। पहले कहानी क्या थी, जब पहला सिलेंडर हमें दिया होगा तो टॉप जो है ऐसे होगा, ध्यान से देखना मैं बात कर रहा हूँ, इस तरह का कुछ टॉप होगा, कर्व्ड सरफेस एरिया होगा, top area bottom area, solid cylinder की बात कर रहा है। फिर आपने क्या किया सर, इसके अंदर ड्रिल किया। आप सोचो कि आपके पास एक सिलेंड्रिकल ड्रिल है ना, उसको लगा के आपने ड्रिल किया और ड्रिल हो गया, ठीक है। तो जब आपने ड्रिल किया तो आप जरा ध्यान से इसको विजुलाइज करो, जो डायग्राम आपके पास बचेगा उसमें यहाँ पर खाली स्पेसेस हो जाएंगे, क्योंकि आप ड्रिलिंग मार रहे हो ना, तो ड्रिलिंग मार रहे हो तो ये इसके इक्विवेलेंट खाली स्पेसेस हो गए, यानी ये तो आपका हो गया सरफेस एरिया जो आप लूज कर रहे हो, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन जहां ड्रिल खत्म होगा वहां पर ये तो सॉलिड होगा, ये सारे सॉलिड होंगे, राइट। ऊपर वाला तो आपने लूज किया, वो सरफेस एरिया गया, नीचे इस तरह का स्ट्रक्चर है, और अंदर जो चार सिलेंडर आप बना रहे हो ना उसका भी कर्व्ड सरफेस एरिया आप गेन कर रहे हो ना, ये कर्व्ड सरफेस एरिया गेन ही तो हो रहा है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा है। यानी अभी फर्क क्या पड़ा जब आपने ये चार ड्रिलिंग करी। अब मैं आपको एक चीज़ और समझाता हूँ, यहाँ ऊपर सरफेस एरिया लूज हुआ है तो ये वाला जो सॉलिड पोर्शन है, ये वाला जो सॉलिड पोर्शन आपको दिख रहा है, क्योंकि ड्रिल जहाँ खत्म होगा वहां तो वो सॉलिड सर्कल बनेगा ना ऐसे। अब मैं थोड़ा सा इसको बैलेंसिंग एक्ट करने जा रहा हूँ, मैं इस सॉलिड वाले पोर्शन को ऊपर देने जा रहा हूँ, तब आपको एक्चुअली अच्छा तरीके से समझ में आएगा कि अगर मैंने इस सॉलिड वाले पोर्शन को ऊपर दे दिया तो ज़रा ध्यान से समझो क्या होगा। अब देखो क्या गेन हो गया आपको। पहले जो सर्कल था, पहले जो आपके पास कहीं ना कहीं स्फीयर था, क्योंकि यहाँ से तो ये पूरा सॉलिड पार्ट नीचे तक होगा, आपको गेन क्या हुआ आप देखो, जब मैंने इसको भर दिया ना तो ऊपर वाला तो कंप्लीट हो गया ना, जो गया वो आ गया। यानी अब देखो ध्यान से क्या हो रहा है, जो सरफेस एरिया गेन हो रहा है ना, वो गेन सिर्फ कर्व्ड सरफेस एरिया हो रहा है इन चारों स्फीयर्स का, चारों सिलेंडर्स का। यानी ओरिजिनल जो सरफेस एरिया था, जब मैंने इस बैलेंसिंग करी, ड्रिल तो खैर नीचे तक ये सॉलिड होगा, इसको मैंने ऊपर शिफ्ट किया है ये समझाने के लिए आपको कि गेन कहाँ हो रहा है। तो अगर मैंने इसको ऊपर शिफ्ट कर दिया, देखो आप टॉप बिल्कुल वैसा हो जाएगा जैसा पहला था, बॉटम बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा, क्योंकि बॉटम में भी ड्रिलिंग हुई है सर, मतलब बॉटम को आप ऐसे मत समझो, मैं टॉप समझा ले जाऊँगा तो बॉटम आपको अपने आप समझ में आ जाएगा, उसमें कुछ करना ही नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ जब मैंने इसको ऊपर शिफ्ट किया विजुलाइज कराने के लिए तो आपने देखा टॉप बॉटम वैसा ही हो गया जैसा पहले था, लेकिन जो गेन है सरफेस एरिया का, वो जो अंदर सिलेंडर आपने ड्रिल मारा ना, उसका जो कर्व्ड रीजन है वो गेन्ड सरफेस एरिया है। बस इतना विजुलाइज आपने किया नहीं, क्वेश्चन हो गया खत्म। क्यों? क्योंकि जो पहले टोटल सरफेस एरिया है वो तो होगा ही होगा, प्लस एट टाइम्स ये जो छोटे वाले सिलेंडर्स हैं इनका सिर्फ कर्व्ड सरफेस एरिया जोड़ना है। तो पहले कितना था भैया? पहले आपका था two pi R into R plus H, मैं लिख रहा हूँ two pi R into R plus H, ठीक है। अभी क्या हुआ, plus eight times curved surface area आपका सिंपली क्या होगा, पता ही है आपको टू पाई आर एच होता है, two pi R dash H, but यहाँ रेडियस कितना है देखना ध्यान से, यहाँ जो रेडियस है वो आप निकाल सकते हो क्योंकि ये पूरा जो वैल्यू है वो चौदह है, तो एक का कितना होगा, साढ़े तीन होगा, वन फोर्थ होगा, है ना, क्योंकि चार आपने ऐसे ऐसे कट के टच कराते हो यहाँ पर, तो यहाँ से आप रेडियस निकाल सकते हो ना, साढ़े तीन होगा, पूरे का चौदह है। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ ये आपका हो गया eight into two pi into, यहाँ पर मैं आर की वैल्यू लिख दूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, आर एच सब लिख देता हूँ मैं। देखिए यहाँ पर चौदह था, एच की वैल्यू कितनी थी, पंद्रह थी, यहाँ पर हाइट पाँच है और रेडियस कितना है, रेडियस आपका दिया हुआ है, अ, ये आर प्लस एच होगा सॉरी, तो ये चौदह प्लस पंद्रह हो जाएगा। और यहाँ पर टू पाई आर एच लिखना है क्योंकि केवल कर्व्ड सरफेस एरिया लिखना है, तो आर की वैल्यू यहाँ पर हो गई हमारी साढ़े तीन, यानी सात बटे दो भी लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, इंटू एच, एच की वैल्यू कितनी है पाँच, ये आपका हो गया आंसर। ठीक है, अब थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, तो पाई की वैल्यू बाईस बटा सात आप लिख लो, तो अगर आप इसको ट्वेंटी टू बाई सेवन लिखते हो तो ये वैल्यू कट के कितनी मिल जाएगी आपको, दो। तो आप देख सकते हो ये पहला पार्ट जो मिल रहा है मुझे वो ट्वेंटी नाइन टाइम्स और ये टू एटी एट मिल रहा है। ठीक है, eight into two into pi into R into H, H की वैल्यू कितनी है, फाइव है। ठीक है, तो अब यहाँ पर ध्यान से देखो, ये सेवन से सेवन कैंसिल होगा, ये टू से टू कैंसिल हो गया। तो आप अगर इसको ऐसे लिखना चाहते हो एटी एट के टर्म्स में, तो ये एटी एट टाइम्स टेन दिख रहा है मुझे, है ना, क्योंकि यहाँ से टू निकाल लो आप तो एटी एट टाइम्स टेन होगा, यानी अल्टीमेटली मुझे थर्टी नाइन टाइम्स एटी एट मिल रहा है। प्रोडक्ट निकाल लो या फिर आप देख लो यूनिट डिजिट यहीं पर टू आ रही है, यही सही होगा, है ना। तो देखिए क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था मैं कहूँगा, अगर आपने पहले से, अ, थोड़ा विजुअलाइजेशन की प्रैक्टिस नहीं करी हुई है तो there will be difficulty in understanding कि भाई यहाँ पर क्या सरफेस एरिया निकलेगा। तो ये this was a very good question, but again it was not difficult if you have the ability to visualise, है ना। अगर आपको थोड़ा सा मेंटली विजुअलाइज आप कर सकते हो, एक बार ये अंडरस्टैंड हुआ कि गेन सरफेस एरिया क्या हो रहा है, आठ का कर्व्ड सरफेस एरिया, क्वेश्चन ओवर होगा, खत्म हो, कुछ है ही नहीं इसमें।